एक DOP में और एक cinematographer में क्या अंतर होता है, एक डायरेक्टर में असिस्टेंट डायरेक्टर में क्या अंतर होता है, सेकंड यूनिट डायरेक्टर कौन होता है। ऐसी बहुत सारी टेक्निकल चीजें हैं जो आप जानना चाहते हैं लेकिन पता नहीं है। Hello friends, welcome to Filmy Funday, Join Films Academy, the practical film school. मैं हूं आपका अपना Virendra Rathore और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google join films YouTube channel. हमारा एक ही मूल मंत्र रहा है शुरू से मेरे अपने जीवन का कि कला ही धर्म है, कला ही कर्म है, कला ही यथा संसार। मतलब जो क्रिएटिविटी है, जो कलाकार लोग हैं, उसके अलावा ना तो मैं कुछ सोचता हूं ना तो कुछ करता हूं। इसलिए हमेशा एक चीज़ सोचता रहता हूं कि कैसे आपको घर बैठे वो नॉलेज दे दूं जो बॉलीवुड में आपके आने के सपने को बहुत अच्छे से, आसानी से और जल्दी से पूरा कर दे। इसलिए तरह तरह के वीडियो आपके लिए लेकर आता रहता हूं। तीन हज़ार के आसपास वीडियो अवेलेबल है। अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि अब आपका सपना हकीकत में जल्द से जल्द बदल सके। विजुअल मीडियम एक टेक्निकल मीडियम है, मतलब आर्ट भी है लेकिन टेक्निकल चीज़ें भी उसमें जुड़ी होती है। इसलिए बहुत सारी चीज़ें जानना ज़रूरी होता है कि भाई एक DOP में, एक cinematographer में क्या अंतर होता है, एक डायरेक्टर में, असिस्टेंट डायरेक्टर में क्या अंतर होता है, एक जो सेकंड यूनिट डायरेक्टर होते हैं वो कौन होते हैं, 45 या 30 डिग्री रूल क्या होता है, सिनेमाटोग्राफी में 180 डिग्री रूल क्या होता है, रूल ऑफ थर्ड क्या होता है, सिंक साउंड और डबिंग साउंड में क्या अंतर होता है, एक्स्ट्रा एक्टर्स कौन होते हैं, एक्टिंग में मार्किंग क्या होती है, क्लैप बोर्ड का यूज़ क्या होता है, कंटिन्यूटी और एक्शन कंटिन्यूटी क्या होती है और इसमें क्या अंतर होता है। ऐसे ही कई छोटे-छोटे लेकिन टेक्निकल सवाल आपके मन में ज़रूर आते होंगे। तो मैंने सोचा कि हमेशा की तरह आपकी हेल्प के लिए इस पर वीडियो बनाऊं, तो मैं इस पर बहुत डिटेल वीडियो बनाऊंगा इन छोटे-छोटी चीज़ों पे, जिससे कि आप जान सकें कि भाई फिल्म मेकिंग में या एक्टिंग में या सिनेमाटोग्राफी में किन-किन टेक्निकल चीज़ों का आपको मालूम होना चाहिए, किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए। तो इस पर अब एक हम सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है FilmyDose. आप बताइएगा ये नाम आपको कैसा लगा। आ, अगर अच्छा लगे तो बहुत अच्छी बात है, बताइएगा कमेंट करके। नहीं अच्छा लगा तो कोई अच्छा सा नाम आप सुझा दीजिए, अगली बार से हम उसको चेंज कर देंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं कि एक cinematographer में और DOP में क्या अंतर होता है। DOP और cinematographer में अंतर बताने से पहले एक चीज़ आपको क्लियर कर दूं कि हर DOP एक cinematographer होता है, लेकिन हर cinematographer DOP नहीं होता। DOP का मतलब होता है डायरेक्टर ऑफ फोटोग्राफी, इसको कई बार डीपी भी कहा जाता है। आपने अक्सर फिल्मों या टीवी सीरियल्स या वेब सीरीज के मेकिंग वाले वीडियोस में देखा होगा कि एक से ज़्यादा cinematographer या cameraman होते हैं। तो जो DOP होता है वह बेसिकली सभी कैमरा टीम और लाइटिंग क्रू का हेड होता है। DOP का जो मुख्य काम होता है वह है डायरेक्टर के विजन को पर्दे पर लाना। इसके साथ ही DOP एक डायरेक्टर को अपने सजेशन भी देता है कि इस शॉट को किस तरह से किया जा सकता है। इसके साथ ही फिल्म का लुक कैसा होगा इसका डिसीजन भी, अ, DOP डायरेक्टर के साथ मिलकर लेता है। किसी सीन की कंपोजिशन कैसी होगी, लाइटिंग कैसी होगी, कैमरा मूवमेंट कैसा होगा, कौन सा शॉट होगा, कौन से शॉट में कौन सा लेंस यूज़ किया जाएगा, सीन का एक्सपोजर कैसा होगा, कौन से फिल्टर यूज़ किए जाएंगे, ये सब एक DOP ही डिसाइड करता है।
इसके अलावा DOP डायरेक्टर के साथ मिलकर यह डिसाइड करता है कि किसी सीन को किस तरह से ब्लॉक किया जाएगा, मतलब कि एक्टर की पोजीशन वगैरह क्या होगी, कहां से चलकर वो कहां तक आएंगे, कहां रुककर बोलेंगे, ये सब ब्लॉकिंग है। एक DOP डायरेक्टर के साथ मिलकर ये सब डिसाइड करता है। फ्रेमिंग किस तरह की होगी, camera shot, camera angle, camera movement कैसा होगा, ये सब भी DOP डायरेक्टर के साथ मिलकर ही म्यूचुअली डिसाइड करता है। अब ये तो हो गया डायरेक्टर ऑफ फोटोग्राफी यानी कि DOP का काम। अब समझ लेते हैं कि cinematographer क्या काम करता है। cinematographer बेसिकली एक cameraman है जिसको कि DOP के जो डिसाइड की हुई चीज़ें उसको फॉलो करना है और प्रैक्टिकल करके दिखाना है उस तरह के विजन को। एक cinematographer को कैमरा की सभी टेक्निकल चीज़ों का पता होना चाहिए, यानी कि एक DOP ने एक सीन को अरेंज किया है, अब उसको इंप्लीमेंट कैसे करना है ये जिम्मेदारी cinematographer की होती है। cinematographer सिर्फ कैमरा ऑपरेटर भर नहीं होता, बल्कि उसे टेक्निकल चीज़ों के साथ साथ इमेज कैप्चर करने का सेंस भी होता है। अब जैसे ही शूटिंग खत्म होती है तो cinematographer का काम बेसिकली खत्म हो जाता है, लेकिन एक DOP का काम पोस्ट प्रोडक्शन से भी जुड़ा रहता है। यह सीजीआई आर्टिस्ट के साथ मिलकर अपने इनपुट भी देता है। कलर ग्रेडिंग के समय एक फिल्म का लुक कैसा होना चाहिए, मतलब उन्होंने किस विजन के साथ उसको शूट किया है, ये सब कलर ग्रेडिंग आर्टिस्ट के साथ शेयर किया जाता है। तो DOP पोस्ट प्रोडक्शन में भी मिलकर काम करते हैं डायरेक्टर के साथ। इसके अलावा शूट से पहले DOP स्टोरी बोर्ड आर्टिस्ट के साथ मिलकर शॉट डिजाइन भी करता है। तो आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि जो मैंने वीडियो के शुरू में कहा था कि हर DOP एक cinematographer होता है, लेकिन हर cinematographer DOP नहीं हो सकता है। तो FilmyDose में अगले टॉपिक भी हम आपको बता देते हैं कौन-कौन से लाने वाले हैं। वो है सिंक साउंड, डबिंग साउंड और उसके साथ-साथ क्लैप बोर्ड का क्या महत्व है और वो बाद में पोस्ट में साउंड को सिंक करने में किस तरह से यूजफुल होता है। इसके अलावा आप किस तरह के टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर ज़रूर बनाऊंगा। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इस तरह के टेक्निकल वीडियो वाकई आपकी कितनी हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि उस चीज़ को अगर आपने बरकरार रखना है तो वीडियो को देखकर अपने कमेंट करते हैं तो क्या होता है, सारी चीज़ें रिकॉल हो जाती हैं। ये आपकी मदद के लिए है, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि एक टू वे कम्युनिकेशन हमारे बीच में बना रहे। आप अगर फिल्म मेकिंग को बहुत अच्छे से डिटेल में सीखना चाहते हैं ऑनलाइन कोर्सेज के थ्रू या ऑफलाइन कोर्सेज के थ्रू, तो उसके लिए सपोर्ट टीम से बात कर सकते हैं। फ़ोन नंबर आपकी स्क्रीन पर शेयर्ड है। आई होप कि इसी तरह से हम सीखते सीखते आगे बढ़ेंगे और आपके सपनों को पूरा करेंगे। अगले वीडियो में फिर से मिलूंगा, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
I can, I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।